नमस्कार, दिन भर के अंतर्राष्ट्रीय खबरों पर आपका स्वागत है। आज के इंपॉर्टेंट हाइलाइट्स की बात की जाए तो ब्रिटेन के इलेक्शन रिजल्ट सामने आ चुके हैं। भारतीय मूल के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक पावर से बाहर जा चुके हैं। वहीं लेबर पार्टी पावर में आ रही है और ये एक ऐसी पार्टी है जिसने कई बार एंटी इंडिया स्टेटमेंट्स दिए हैं और इनकी जीत पर Pakistan का बड़ा रिएक्शन सामने आया है, जहां पर Pakistan का कहना है कि ये ब्रिटेन की जीत नहीं बल्कि साथ ही साथ हमारी जीत भी है। वहीं रिसेंटली हुए SCO समिट में भारत और Pakistan दोनों ही पहुंचते हैं, लेकिन Pakistan के वहां पहुंचने पर America ने Pakistan को जम करके लताड़ा है। सोचने वाली बात यह है कि भारत भी वहीं पर प्रेजेंट था, लेकिन भारत पर America एक शब्द भी नहीं बोल पाया। इसके साथ जल्द ही भारत को कई बड़े तेल कुओं के भंडार मिलने वाले हैं, जिससे भारत के अंदर petrol और डीजल की कीमतों को कम किया जा सकता है। China का एक एडवांस military drone Italy की तरफ से जब्त किया जा चुका है। वहीं फिलिस्तीन का झंडा ऑस्ट्रेलिया के संसद भवन पर फहराया गया है और हिजबुल्लाह ने करीब 200 रॉकेट से इसराइल के ऊपर हमला कर दिया है। आज के इस वीडियो में भारत, ब्रिटेन, चीन, Pakistan, रूस, ब्राजील, इसराइल से जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट अंतर्राष्ट्रीय खबरें हम आपको बताने वाले हैं। यदि आपको हमारी ये सीरीज पसंद आ रही है तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। सबसे पहले और इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो ब्रिटेन के इलेक्शन रिजल्ट सामने आ चुके हैं। भारतीय मूल के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक अब सत्ता से बाहर हो चुके हैं। वहीं ब्रिटेन में हुए आम चुनाव में लेबर पार्टी को बड़ी जीत मिली है। करीब चौदह सालों बाद उन्हें कंजर्वेटिव पार्टी को सत्ता से बाहर करने का मौका मिला है। जानकारी के लिए आपको बता दें कि ब्रिटेन के निचले सदन, जिसे हाउस ऑफ कॉमन्स कहा जाता है, इसमें करीब 650 सीटें हैं। जीतने के लिए 326 सीटें चाहिए होती हैं, लेकिन लेबर पार्टी को करीब 400 सीटें मिल रही हैं। लेकिन क्या लेबर पार्टी के जीतने से भारत और ब्रिटेन के बीच चल रही विदेश नीति और जो रिलेशंस हैं उन पर क्या असर पड़ेगा, आइए इसे समझते हैं। असल में लेबर पार्टी की तरफ से जो प्रधानमंत्री पद के दावेदार हैं उनका नाम है Keir Starmer और इन्होंने अपने चुनाव प्रचार में भारत को लेकर के काफी ज्यादा सॉफ्ट स्टैंड रखा है। उन्होंने तरह तरह के लुभाने ऑफर दिए हैं ताकि भारतीय जो ब्रिटेन में रहते हैं वो उनका खुलकर के सपोर्ट करें। लेकिन समय समय पर इनकी पार्टी की तरफ से कई बार एंटी इंडिया स्टेटमेंट भी दिए गए हैं। खासकर जब साल 2019 में Kashmir को विशेष दर्जा खत्म किया जाता है तब इनकी ही पार्टी बहुत ज्यादा आलोचना करती है भारत की। इसके अलावा भारत Pakistan के Kashmir मुद्दे को लेकर के भी समय समय पर ये भारत के खिलाफ एंटी इंडिया स्टेटमेंट्स देते आए हैं। और इसी बीच Pakistan का रिएक्शन सामने निकल के आया है, जहां पर Pakistan का कहना है कि लेबर पार्टी की जीत ब्रिटेन के अंदर सिर्फ उनकी जीत नहीं बल्कि Pakistan के लिए भी बड़ी जीत है। और वो ऐसा इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि इस बार Pakistan यूएनएससी में नॉन परमानेंट मेंबर बनने वाला है और ब्रिटेन भी वहीं पर रहेगा। दोनों ही मिलकर के भविष्य में भारत के ऊपर प्रेशर भी क्रिएट कर सकते हैं। लेकिन शायद इस बार ऐसा ना हो, क्योंकि रिसेंटली Pakistan की तरफ से लेबर पार्टी से रिक्वेस्ट की जाती है कि वो यूएन के अंदर Kashmir का मुद्दा उठाएं, लेकिन लेबर पार्टी Pakistan को तुरंत मना कर देती है कि ये भारत और आपका पर्सनल मैटर है और इसमें हम कोई भी दखल अंदाजी नहीं करना चाहते। अब भविष्य में इनका भारत को लेकर के क्या स्टैंड रहेगा ये आने वाले समय में ही पता चलेगा। अगली इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो रिसेंटली Kazakhstan में हुई SCO समिट में भारत और Pakistan दोनों ही पहुंचे थे और उसी समय हमने आपको बताया था कि अगर Pakistan वहां पर कोई भी एक बड़ा डिसीजन लेता है तो America Pakistan को नहीं छोड़ने वाला। और हाल ही में हुए SCO समिट के अंदर रूस ने Pakistan को एक काफ़ी बड़ा ऑफर दिया है कि आप हमारे देश से तेल मंगा सकते हैं, जिस पर उस समय तो Pakistan ने कुछ भी क्लियर नहीं किया था, लेकिन कुछ समय बाद यही लग रहा था कि Pakistan अब रूस से तेल मंगा सकता है। और सिर्फ इतनी सी बात को लेकर के अमेरिका ने Pakistan को खूब जम करके लताड़ा है। और प्रधानमंत्री Shahbaz शरीफ ने कई सफाइयां दी हैं। उन्हें अमेरिका को ये क्लियरिफाई करना है कि वो किसी भी गुट का हिस्सा नहीं बनना चाहते, खासकर रूस या फिर चीन का। लेकिन हैरानी की बात यह है कि उसी SCO समिट के अंदर भारत मौजूद था। भारत की तरफ से विदेश मंत्री एस जयशंकर जी भारत को रिप्रेजेंट करने पहुंचते हैं और अमेरिका ने भारत के ऊपर एक भी शब्द नहीं बोला है। Pakistan ने तो सिर्फ रूस से तेल खरीदने की बात कही, लेकिन भारत ने तो भारी मात्रा में रूस से तेल खरीदा है। इसके बावजूद भी भारत के ऊपर एक भी स्टेटमेंट अमेरिका ने नहीं दिया। अमेरिका जानता है कि अगर वो ऐसा कुछ कहता भी है तो उसके भविष्य में भारत के साथ रिश्ते खराब हो जाएंगे और अमेरिका ऐसा कभी नहीं करना चाहेगा। इसे आप भारत की सॉफ्ट पावर कह सकते हैं। अगली इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो भारत से करीब पंद्रह हजार किलोमीटर की दूरी पर बड़े तेल के भंडार अब भारत के हाथ मिलने जा रहे हैं, जिससे भारत के अंदर petrol और डीजल की कीमतों को आसानी से कम किया जा सकता है। रिसेंटली रिपोर्ट्स के मुताबिक भारत की कई सरकारी तेल कंपनियां ब्राजील के साथ लॉन्ग टर्म एग्रीमेंट को फाइनलाइज करने जा रही हैं, जिसमें हम ब्राजील से भारी मात्रा में तेल इंपोर्ट करा पाएंगे। इसमें हमारे बड़े प्लेयर्स जैसे कि Indian Oil Corporation, Hindustan Petroleum और भारत पेट्रोलियम जैसी कंपनीज ब्राजील की बड़ी तेल कंपनी जिसका नाम है पेट्रोब्रास, इसके साथ बातचीत कर रही हैं। जल्द ही ये पूरी तरीके से क्लियर कर दिया जाएगा कि भारत इनसे कितने अमाउंट में तेल खरीदने वाला है, लेकिन ये बात क्लियर हो चुकी है कि अब ब्राजील से भी भारत के अंदर भारी मात्रा में तेल आएगा। और ऐसा नहीं है कि भारत अभी ब्राजील से तेल इंपोर्ट नहीं कराता, लेकिन इनका जो ऑयल एक्सपोर्ट है भारत के अंदर इसका परसेंटेज काफी ज्यादा कम है। भारत एक साल के अंदर करीब करीब 140 अरब डॉलर का तेल इंपोर्ट कराता है, जिसमें ब्राजील से जो इंपोर्ट है वो करीब एक से डेढ़ अरब डॉलर का ही है। लेकिन अब ये करीब करीब 10 से 15 बिलियन यूएस डॉलर तक पहुंच जाएगा, क्योंकि ये जो बड़ी डील होने वाली है इसमें हमें कई बड़े डिस्काउंट्स भी देखने को मिल सकते हैं और मिलने वाले इस डिस्काउंट से देश के अंदर प्राइस कंट्रोल किया जा सकता है। अब ये डिपेंड करता है गवर्नमेंट के ऊपर कि गवर्नमेंट इसको किस तरीके से आगे बढ़ाती है। अगली इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो चीन ने बहुत ही चालाकी से Libya के अंदर अपने खतरनाक ड्रोन एक्सपोर्ट करने शुरू कर दिए हैं, लेकिन इटली के अधिकारियों ने बहुत ही सीक्रेट प्रोजेक्ट को आसानी से खोज लिया और चीन के कई military drone को जब्त किया जा चुका है। असल में चीन एक बहुत बड़े बॉक्स के अंदर wind turbine की मशीनों के नाम का पोस्टर लगा करके Libya के अंदर ड्रोन एक्सपोर्ट कर रहा था। जब ये कंसाइनमेंट इटली पहुंचती है तो इसकी चेकिंग की जाती है और इटली के अधिकारी इसे पूरी तरीके से जब्त कर लेते हैं। लेकिन जब इस पर चीन से सवाल पूछा जाता है तो चीन पूरी तरीके से मना कर देता है। यूएन में भी Libya पर कई तरीके के इल्जाम लग चुके हैं कि वो इस तरीके से चीनी हथियार मंगा करके दुनिया के लिए खतरा पैदा कर रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद भी Libya नहीं मान रहा। इटली के गियोया टेरा बंदरगाह पर इन ड्रोन सहित कई हथियारों को बरामद किया गया है। अगली इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो फिलिस्तीन के कई समर्थकों ने ऑस्ट्रेलिया के संसद भवन की छत पर झंडा फहरा दिया है और इसमें कई अधिकारी भी मिले जाने की संभावना बताई गई है, जिस पर ऑस्ट्रेलिया सरकार बहुत ज्यादा सख्त हो चुकी है। रिसेंटली रिपोर्ट्स के मुताबिक ऑस्ट्रेलिया के कैनबरा के संसद भवन छत पर फलस्तीन समर्थकों ने प्रदर्शन करके बहुत ज्यादा हंगामा मचाया है। बीते गुरुवार को करीब चार फलस्तीनी समर्थकों ने संसद भवन पर चढ़ करके एक बड़ा सा बैनर फहराया जिसमें क्या कुछ बातें लिखी थी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। फिलहाल जितने भी लोग वहां पर प्रदर्शन कर रहे थे, ऑस्ट्रेलिया सरकार और पुलिस ने मिलकर के उनको अरेस्ट कर लिया है। वहीं इसमें से तीन पुरुष और एक महिला को गिरफ्तार किया जा चुका है। इन पर अतिक्रमण करने के आरोप लगाए गए हैं। वहीं उप प्रधानमंत्री और रक्षा मंत्री रिचर्ड मार्लेस का कहना है कि संसद भवन पर इस तरीके की हरकत किसी भी माफी के लायक नहीं है और इसका जमकर के विरोध किया जाएगा और जो लोग भी इसमें शामिल हैं उन्हें सजा दी जाएगी। अगली इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो यह सामने निकल के आ रही है भारत और रूस से, जहां पर भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर जी रूस के विदेश मंत्री के साथ मुलाकात करते हैं और किस तरीके से रूसी सेना में भारतीय लोगों को शामिल किया जा रहा है इस पर भारत बहुत ही ज्यादा कड़क होकर के बात करता है और ये हमारी डिप्लोमेसी को एक नेक्स्ट लेवल पर ले जाने का काम करता है। एक तरफ हम रशिया के साथ अच्छे रिलेशंस रखते हैं, सभी चीज़ें सही तरीके से चल रही होती है, लेकिन जब बात आती है भारतीयों की तो हम थोड़ा सा कड़ा रवैया अपनाना शुरू कर देते हैं। रिसेंटली SCO समिट के दौरान विदेश मंत्री एस जयशंकर जी रूस के विदेश मंत्री सर्गेई लवरोव के साथ मुलाकात करते हैं और उन्होंने इस चीज़ पर चिंता व्यक्त की है कि जिस तरीके से रशिया यूक्रेन वॉर में भारतीय शामिल किए जा रहे हैं इन्हें जल्द से जल्द वापस किया जाए और करीब करीब 200 भारतीय सैनिक इस समय रूसी सेना में शामिल किए जा चुके हैं। इन्हें भारत वापस भेजा जाए और कड़े एक्शंस लिए जाएं जो भी भारतीय इस तरीके की एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। वहीं अगली इंपॉर्टेंट सामने निकल के आ रही है लेबनान की तरफ से, जहां पर हिजबुल्लाह के ग्रुप ने अपने वरिष्ठ कमांडर की हत्या के बाद 4 जुलाई को इसराइल के कई सैन्य ठिकानों पर करीब 200 से भी ज्यादा रॉकेट्स दाग दिए हैं। पिछले कई महीनों से लेबनान और इसराइल की सीमा पर चल रहे विवाद को लेकर के अब संघर्ष और ज्यादा बढ़ चुका है, जहां पर इस जंग में अब हिजबुल्लाह आमने सामने उतर चुका है। और इस बात को क्लियरिफाई इसराइल ने खुद किया है। इजरायली सेना का कहना है कि लेबनान से कई प्रोजेक्टाइल और हवाई लक्ष्य उनकी सीमा में घुसे हैं और उनसे कुछ डैमेज भी किया जा चुका है। और इस पर अब इसराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू पूरी तरीके से गुस्सा हो चुका है। उनका कहना है कि वो जल्द ही लेबनान के खिलाफ एक बड़ा युद्ध छेड़ सकते हैं और इस युद्ध में पूरा लेबनान साफ करने की बात कही जा रही है। इससे पूरी दुनिया एक और नए टेंशन में जा चुकी है कि अगर ये युद्ध और ज्यादा आगे बढ़ता है तो दुनिया को कई और बड़ी दिक्कतें फेस करनी पड़ सकती हैं। फिलहाल इन सभी अंतर्राष्ट्रीय खबरों पर आपका क्या कहना है हमें कमेंट्स में जरूर बताइए। यदि आपको हमारी ये सीरीज पसंद आ रही है तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। वंदे मातरम, भारत माता की जय।